ओम शांति, गुड मॉर्निंग। आज हम सभी सुनेंगे मीठे बाबा की एक सितंबर, फ़र्स्ट सितंबर 2020 के महावाक्य हैं। मीठे बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, बाप आए हैं तुम्हें कर्म, अकर्म, विकर्म की गुह्य गति सुनाने। जब आत्मा और शरीर दोनों पवित्र हैं तो कर्म अकर्म होते हैं, पतित होने से विकर्म होते हैं। प्रश्न है, आत्मा पर जंक चढ़ने का, कट चढ़ने का कारण क्या है? कट चढ़ी हुई है तो उसकी निशानी क्या होगी? उत्तर है, कट चढ़ने का कारण है विकार। पतित बनने से ही कट चढ़ती है। अगर अभी तक कट चढ़ी हुई है तो उन्हें पुरानी दुनिया की कशिश होती रहेगी, बुद्धि क्रिमिनल तरफ जाती रहेगी, है ना, अपराध करती रहेगी बुद्धि, याद में रह नहीं सकेंगे। ओम शांति। बच्चे इसका अर्थ तो समझ गए हैं। ओम शांति कहने से ही यह निश्चय हो जाता है कि हम आत्माएँ यहाँ की रहवासी नहीं हैं, हम तो शांति धाम की रहवासी हैं। हमारा स्वधर्म शांत है। जब हम घर में रहते हैं तो शांत रहते हैं, फिर यहाँ आकर पार्ट बजाते हैं, क्योंकि शरीर के साथ कर्म करना पड़ता है। कर्म होता है एक अच्छा, दूसरा बुरा। कर्म बुरा होता है रावण राज्य में। रावण राज्य में सब सबके कर्म विकर्म बन गए हैं। एक भी मनुष्य नहीं जिससे विकर्म ना होता हो। मनुष्य तो समझते साधु संत आदि से विकर्म नहीं हो सकता, क्योंकि वो पवित्र रहते हैं, संन्यास किया हुआ है। वास्तव में पवित्र किसको कहा जाता है ये बिल्कुल नहीं जानते। कहते भी हैं हम पतित हैं, पतित पावन को बुलाते हैं। जब तक वह ना आए तब तक दुनिया पावन बन नहीं सकती। यहाँ यह पतित पुरानी दुनिया है, इसलिए पावन दुनिया को याद करते हैं। पावन दुनिया में जब जाएँगे तो पतित दुनिया को याद नहीं करेंगे। वह दुनिया ही अलग है। हर एक चीज नई फिर पुरानी होती है। नई दुनिया में एक भी पतित हो ना सके, है ना। नई दुनिया का रचयिता है परमपिता परमात्मा, वही पतित पावन है। उनकी रचना भी जरूर पावन होनी चाहिए ना। परमात्मा पर पतित से पावन बनाने वाला परम पावन है, तो उसके बच्चे भी कैसे हों? वो भी पावन होने चाहिए। पतित सो पावन, पावन सो पतित, यह बातें दुनिया में किसकी बुद्धि में बैठ न सके।
कल्प कल्प बाप ही आकर समझाते हैं। तुम बच्चों में भी कई निश्चय बुद्धि होकर फिर संशय बुद्धि हो जाते हैं। माया एकदम हप कर लेती है। तुम महारथी हो ना, महारथियों को ही भाषण पर बुलाते हैं। महाराजाओं को भी समझाना है। तुम ही पहले पावन पूज्य थे और अभी तो ये है ही पतित दुनिया। पावन दुनिया में भारतवासी ही थे। तुम भारतवासी आदि सनातन देवी देवता धर्म के डबल सिरताज संपूर्ण निर्विकारी थे। महारथियों को तो ऐसे समझाना होगा ना, इस नशे से समझाना होता है। भगवान वाच काम चिता पर बैठ सांवरे बन जाते हैं, फिर ज्ञान चिता पर बैठने से गोरे बनेंगे, है ना। आत्मा गोरी बन जाती है तो फिर देखो शरीर भी बहुत अच्छा मिलता सतयुग में। अब जो भी समझाते हैं वह तो काम चिता पर बैठ न सके, है ना, क्योंकि खुद जब हमने कहा ज्ञान की बातों को समझा रहे तो खुद तो गलत नहीं करेगा ना व्यक्ति। परंतु ऐसे भी हैं जो औरों को समझाते समझाते काम चिता पर बैठ जाते हैं। आज ये समझाते कल विकार में गिर पड़ते। माया बड़ी जबरदस्त है। बात मत पूछो, औरों को समझाने वाले खुद काम चिता पर बैठ जाते हैं, फिर पछताते हैं ये क्या हुआ। बॉक्सिंग है ना, स्त्री को देखा और कशिश आई, काला मुंह कर दिया, हाँ, तो पतित बन गए ना। माया बड़ी दुष्तर है, प्रतिज्ञा कर और फिर गिरते हैं तो कितना सौ गुना दंड पड़ जाता है। वह तो जैसे शूद्र समान पतित हो गया। गाया भी हुआ है, अमृत पीकर फिर बाहर में जाए, दूसरों को सताते थे, गंद करते थे। ताली दो हाथ से बजती है, एक सौ तो बज न सके। हम्म? भाई एक के अंदर विकार आया, दूसरा अपने आप को पवित्र रखे तो नहीं हो, दोनों खराब हो जाते। फिर कोई तो ना समाचार देते हैं और कोई फिर लज्जा के मारे बताते नहीं हैं। तो ये भी तो पोता मिल देना ना, हमने कहाँ हार खाई, कहाँ हाँ, जीत पाई, कहाँ ब्राह्मण कुल में नाम बदनाम ना हो जाए। युद्ध कोई हारते हैं तो हाहाकार हो जाता है, दुनिया में चल रहा है देखो, है ना। माया से हार गए तो देखो न्यूज़पेपर में, टीवी में, सब में देखो न्यूज़ दे देते हैं कि उन्होंने ऐसा गलत कर दिया। अरे इतने बड़े पहलवान को भी गिरा दिया, ऐसे बहुत एक्सीडेंट होते हैं। माया थप्पड़ मारती है।
बहुत बड़ी मंजिल है ना। तुम बच्चे सम, समझाते हो जो सतो प्रधान गोरे थे वही काम चिता पर बैठने से काले तमो प्रधान बने हैं। राम को भी काला बनाते हैं। चित्र तो बहुतों के काले बनाते हैं, परंतु मुख्य की बात समझाई जाती है। यहाँ भी रामचंद्र का काला चित्र है। अब उनसे पूछना चाहिए काला क्यों कहा है, क्यों बनाया है? कह देंगे ये तो ईश्वर की भाभी, ये तो चलता आता है, है ना। समझ कुछ नहीं, बस भगवान करा रहा जो भी है, तो अपने ऊपर नहीं लेते। क्यों होता, क्या होता, ये कुछ भी नहीं जानते। अब तुमको बाप समझाते हैं काम चिता पर बैठने से पतित दुखी वर्थ नाटे पैनी बन जाते हैं। वह है निर्विकारी दुनिया, यह है विकारी दुनिया। तो ऐसे ऐसे समझाना चाहिए, ये सूर्यवंशी, ये चंद्रवंशी, फिर वैश्यवंशी बनना ही है। वाम मार्ग में आने से फिर वह देवता नहीं कहलाते। जगन्नाथ के मंदिर में ऊपर में देवताओं का कुल दिखाते हैं, ड्रेस देवताओं की है, एक्टिविटी बड़ी गंदी दिखाते हैं। बाबा जिन बातों पर अटेंशन खिंचवाते हैं वो ध्यान देना चाहिए। बाबा कह रहे मंदिरों में बहुत सर्विस हो सकती है, श्रीनाथ द्वारे में भी समझा सकते हैं। पूछना चाहिए इनको काला क्यों बनाया है, ये समझाना तो बड़ा अच्छा है, है ना। वह है गोल्डन एज, ये है आयरन एज। कट चढ़ जाती है ना, अभी तुम्हारी कट उतर रही है, है ना। आत्मा पे जो जंक लग गई है तो बाबा की याद से उतरती है। जो याद ही नहीं करते तो कट भी नहीं उतरती। बहुत कट चढ़ी हुई है तो उसे पुरानी दुनिया की कशिश होगी, है ना। ज़्यादा कट चढ़ी हुई होगी तो बार बार उसको पुरानी दुनिया याद आएगी। सबसे बड़ी कट चढ़ती ही है विकारों से। पतित भी उनसे बने हैं। अपनी जांच करनी है, हमारी बुद्धि क्रिमिनल तरफ तो नहीं जाती है। अच्छे अच्छे फर्स्ट क्लास बच्चे भी फेल हो पड़ते हैं ना। मुख्य बाबा पवित्रता के लिए कहते, अभी तुम बच्चों को ये समझ मिली है, मुख्य बात है ही पवित्रता की। शुरू से लेकर इस पर ही झगड़े चलते आए हैं। बाप ने ही यह युक्ति रची। सब कहते थे अब हम ज्ञान अमृत पीने जाते हैं। ज्ञान अमृत है ही ज्ञान सागर के पास। शास्त्र पढ़ने से तो कोई पतित से पावन बन नहीं सकते। पावन बन फिर पावन दुनिया में जाना है। यहाँ पावन बन फिर कहाँ ला, कहाँ जाएंगे सोचो।
लोग समझते हैं फलाने ने मोक्ष को पाया, उनको क्या पता, अगर मोक्ष को पा लिया फिर तो उनका क्रियाकर्म आदि नहीं कर सकते। यहाँ जो अगर आदि जगाते हैं कि उनको कोई तकलीफ ना हो, अंधियारे में ठोकरे ना खाए। आत्मा तो एक शरीर छोड़ दूसरा ले लेती है, एक सेकंड की बात है, है ना। इसलिए बाबा कहते पहले ही अपनी आत्मा की ज्योति जगाओ, महाज्योति शिव बाबा को याद करो। अंधियारा फिर कहाँ से आया है ना। आत्मा शरीर छोड़ती ही तभी जब उधर दूसरा उसका शरीर तैयार होता है तो जाके उसमें झट से प्रवेश हो जाती है। तो बाबा कह रहे फिर अंधियारा कहाँ से आया? ये रस्म चली आती है, तुम भी करते थे, सब कुछ नहीं। हाँ, बाबा कह रहे अब कुछ नहीं करते हो। तुम जानते हो शरीर तो मिट्टी हो गया, वहाँ ऐसी रस्म रिवाज होती ही नहीं। आजकल रिद्धि सिद्धि की बातों में कुछ रखा नहीं है। अब समझो कोई को पंख आ जाते हैं, उड़ने लगते हैं, फिर क्या उससे फायदा क्या मिलेगा? बाप तो कहते मुझे याद करो। हम्म। कई के उमंग उत्साह बड़ा आया, खुश हो गए, चलो। लेकिन बाबा कहते बिना याद के विकर्म विनाश नहीं होंगे। ये योग अग्नि है जिससे पतित से पावन बनेंगे। नॉलेज से धन मिलता है और योग से एवर हेल्दी पवित्र, ज्ञान से एवर वेल्दी धनवान बनते हैं। योगी की आयु हमेशा बड़ी होती है और भोगी की आयु कम हो जाती है। कृष्ण को योगेश्वर कहते हैं। ईश्वर की याद से कृष्ण बना है, उनको स्वर्ग में योगेश्वर नहीं कहेंगे, वह तो प्रिंस है। पास्ट जन्म में ऐसा कर्म किया है जिससे यह बना है। कर्म अकर्म विकर्म की गति भी बाप ने समझाई है। आधा कल्प है राम राज्य, आधा कल्प है रावण राज्य। विकार में जाना यह है सबसे बड़ा पाप। सब भाई बहन है ना, आत्माएं सब क्या हैं, भाई भाई है। भगवान की संतान होकर फिर क्रिमिनल असाल्ट करते हैं। हाँ, अपराध किया, गलत किया। हम बी के विकार में जा नहीं सकते, इस युक्ति से ही पवित्र रह सकते हैं। तुम जानते हो अभी रावण राज्य खत्म होता है, फिर हर एक आत्मा पवित्र बन जाती है। उसको कहा जाता है घर घर में सोझरा। तुम्हारी जोत जगी हुई है, ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है। सतयुग में सब पवित्र ही रहते हैं, यह भी तुम बच्चे अभी समझते हो। दूसरों को समझाने की बच्चों में नंबरवार ताकत रहती है, नंबरवार याद में रहते हैं। राजधानी कैसे स्थापन होती है कोई की बुद्धि में यह नहीं होगा। तुम सेना हो ना, हम्म?
जानते हो याद के बल से पवित्र बन हम राजा रानी बन रहे हैं। फिर दूसरे जन्म में गोल्डन स्पून इन माउथ होगा। बड़ा इम्तिहान पास करने वाले मर्तबा भी बड़ा पाते हैं। फर्क पड़ता है ना, जितनी पढ़ाई उतना सुख, या तो भगवान पढ़ाते हैं। यह नशा चढ़ा हुआ रहना चाहिए। चोब चीनी है ना, ताकत का माल मिलता है। ये ज्ञान क्या है, आत्मा को ताकत का माल बाबा दे रहे हैं। हुँ? तो भगवान बिगर ऐसा भगवान भगवती कौन बनाएंगे? तुम अभी पतित से पावन बन रहे हो, फिर जन्म जन्मांतर के लिए सुखी बन जाएंगे, ऊंच पद पाएंगे। पढ़ते पढ़ते फिर गंदे बन जाते हैं। देह अभिमान में आने से फिर ज्ञान का तीसरा नेत्र बंद बंद हो जाता है। माया बड़ी जबरदस्त है। बाप खुद कहते बड़ी मेहनत है, मैं कितनी मेहनत करता हूँ ब्रह्मा के तन में आकर, लेकिन समझ कर फिर भी कह देते ऐसे थोड़ी हो सकता है, शिव बाबा आकर पढ़ाते, हम नहीं मानते। तो ये क्या है, चालाकी है ना। ऐसे भी बोल देते, राजाई तो स्थापन हो ही जाएगी। वही ज्ञान में आओ ना आओ, पुरुषार्थ करो ना करो, भगवान का काम तो हो ही जाएगा। इसलिए कहते हैं सच की बेड़ी हिलती है, डुलती है, परंतु डूबती नहीं है। कितने विघ्न पड़ते हैं, तो विघ्न भी आएंगे, सब कुछ होगा, लेकिन बाबा ने कहा जो निश्चय बुद्धि बच्चे होंगे उनकी नैया पार हो जाएगी। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लधे नूरे रत्न, हाँ, श्याम से सुंदर बनने वाली आत्माओं प्रति मात पिता बाप दादा का दिल व जान सिक व प्रेम से याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार नमस्ते और गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। बेहद दिल से प्यारे बाबा का शुक्रिया। धारणा के लिए आज मुरली का सार है। फर्स्ट पॉइंट है, योग की अग्नि से विकारों की कट जंक को उतारना है। अपनी जांच करनी है कि हमारी बुद्धि क्रिमिनल तरफ तो नहीं जाती है। सेकंड पॉइंट है, निश्चय बुद्धि बनने के बाद फिर कभी किसी भी बात में संशय नहीं उठाना है। विकर्मों से बचने के लिए कोई भी कर्म अपने स्वधर्म में स्थित होकर बाप की याद में करना है।
बाबा का वरदान है सर्व प्राप्तियों के अनुभव द्वारा पावरफुल बनने वाले सदा सफलता मूर्त भव। जो सर्व प्राप्तियों के अनुभवी मूर्त हैं, वही पावरफुल हैं। ऐसी पावरफुल सर्व प्राप्तियों की अनुभवी आत्माएँ ही सफलता मूर्त बन सकती हैं, क्योंकि अभी सर्व आत्माएँ ढूंढेंगी कि सुख शांति के मास्टर दाता कहाँ हैं। तो जब आपके पास सर्वशक्तियों का स्टॉक होगा तब तो सबको संतुष्ट कर सकेंगे। जैसे आजकल एक ही स्टोर से सब चीज़ें मिल जाती हैं, है ना? जैसे आपका बिग मॉल है, सब चीज़ें मिल जाएंगी, छोटी से लेके बड़ी चीज़। तो ऐसे आपको भी बनना है। ऐसे नहीं सहन शक्ति हो, सामना करने की शक्ति नहीं, सर्व शक्तियों का स्टॉक चाहिए, तब सफलता मूर्त बन सकेंगे। और आज का स्लोगन है, मर्यादाएं ही ब्राह्मण जीवन के कदम हैं। कदम पर कदम रखना माना मंजिल के समीप पहुंचना। तो अपनी मर्यादा में हमें चलना होगा, तभी तो मंजिल पर पहुंचेंगे। अच्छा, आज दादी जी की विशेषताएं हम सुनेंगे। दादी ने कहा, अंदर में थोड़ा भी आलस्य आया तो पूरा ही देखो माया खा जाएगी। आज थोड़ा आलस आएगा, कहेंगे चलो क्लास में लेट जाते, क्या फर्क पड़ेगा। धीरे धीरे माया पूरा खा लेती है। सर्विस की फील्ड में भी आलस्य के अनेक बहाने बनाते। दिल सच्ची नहीं तो अनेक कारण निकलते, दिल सच्ची हो तो कोई भी कारण नहीं। फिर दादी ने कहा, बाबा ने देखो कहा, बच्चे अपने संकल्पों को स्टॉप करने की प्रैक्टिस करो। अभी अभी साकारी, अभी अभी निराकारी स्थिति में स्थित होने का अभ्यास करो। इसके लिए नियम बनाओ, ड्रिल करो, अटेंशन रखकर प्रैक्टिस करो, तो बुद्धि शीतल और शक्तिशाली बन जाएगी और खुशी में रहेंगे। अच्छा, ओम शांति, ओम शांति।